आज बनाएँगे मटर का कचौड़ी। इसे बनाना बहुत आसान है, बहुत जल्दी बनकर रेडी हो जाता है। देख सकते हैं दिखने में कितना tasty लग रहा है, कितना परफेक्ट बना है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा। तो बनाना शुरू करते हैं मटर का कचौड़ी। पैन को गैस पे चढ़ा दिए हैं। अब इसमें तेल डाल लेंगे, एक चम्मच तेल डाल लेंगे। तेल को गर्म होने देते हैं। अब इसमें थोड़ी सी जीरा डाल लेंगे। जीरा का कलर चेंज होने देते हैं। गैस को मीडियम फ्लेम पे रखेंगे। अब इसमें मटर डालेंगे, एक बॉल मटर डालेंगे। मटर को भी अच्छे से भून लेते हैं। अब इसमें पाँच से छः लहसुन की कलियाँ डालेंगे, हरी मिर्च, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा। इन सारी चीज़ों को भी थोड़ा सा भून लेते हैं। गैस को लो फ्लेम पे रखे हैं। मटर को लगभग दो मिनट भून लिए हैं। गैस को ऑफ कर देंगे। अब इसको पूरी तरह से ठंडी होने देते हैं, फिर इसको ग्राइंड करेंगे। एक बड़ा सा बाउल लिए हैं, इसमें एक कप मैदा डालेंगे, एक कप गेहूं का आटा। अब इसमें एक चम्मच नमक डालेंगे। अब इसमें तेल डालेंगे, दो बड़ी चम्मच तेल डालेंगे। तेल और नमक को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। आप चाहें सिर्फ आटा से भी बना सकते हैं कचौड़ी, या मैदा से भी बना सकते हैं। मैं दोनों चीज़ों को मिक्स करके बना रही हूँ। बराबर बराबर मेजरमेंट किए हैं। तेल को अच्छे से मिक्स कर दिए हैं। अब इसमें पानी डालेंगे। पानी को थोड़ा थोड़ा सा डाल लेंगे और इसको डो बना लेंगे। जिस तरह से पूड़ी का डो बनाते हैं उस तरह से इसको डो बना लेते हैं। अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नई रेसिपी देखने के लिए बेल आइकन क्लिक ज़रूर करें। आटा को तीन से चार मिनट तक इसी तरह से गून लेंगे। डो बनकर रेडी हो गया। अब आगे के प्रोसेस में चलते हैं। मटर पूरी तरह से ठंडी हो गया है। अब इसको ग्राइंड कर लेते हैं। ग्राइंडिंग जार लिए, अब इसमें डाल देते हैं। बिना पानी का ग्राइंड करेंगे।
मटर को ग्राइंड कर लिए, दरदरा ही ग्राइंड किए हैं। अब आगे के प्रोसेस में चलते हैं। पैन को गर्म होने के लिए रख दिए हैं। अब इसमें तेल डालेंगे एक चम्मच। तेल को गर्म होने देते हैं। गैस को लो फ्लेम पे रखे हैं। तेल गर्म हो गया है। अब इसमें मसाला डालेंगे। हल्दी पाउडर एक छोटी चम्मच, हाफ छोटी चम्मच जीरा पाउडर, हाफ छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, हाफ छोटी चम्मच धनिया पाउडर, हाफ छोटी चम्मच सौंफ पाउडर, हाफ छोटी चम्मच चाट मसाला, हाफ छोटी चम्मच गरम मसाला। मसाला को थोड़ा सा भून लेते हैं। कुछ सेकंड के लिए मसाला को भूनेंगे। अब इसमें ग्राइंड किया हुआ मटर को डालेंगे। ग्राइंड किया हुआ मटर को और मसाला को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। गैस को लो फ्लेम पे ही रखेंगे। लगभग तीन से चार मिनट तक मटर को भी भूनेंगे लो फ्लेम पे। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। एक छोटी चम्मच नमक डालेंगे। नमक को भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। लगभग तीन मिनट भून लिए हैं। सारे चीज़ अच्छे से मिक्स हो गया। गैस को ऑफ कर दिए। अब इसको एक थाली में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब लोई बना लेते हैं। लोई नहीं ज़्यादा बड़ा नहीं ज़्यादा छोटा बनाएंगे। बाकी लोई इस तरह से रेडी कर लेते हैं। फिर स्टफिंग कर लेंगे। सारे लोई बनाकर रेडी कर लिए। स्टफिंग भी ठंडी हो गया। अब इसको छोटी छोटी बॉल्स बना लेते हैं। स्टफिंग करने में आसानी होगा। सारे बॉल्स बनाकर रेडी कर लिए। अब स्टफिंग कर लेते हैं। अब इसको इस तरह से कटोरी को शेप दे देंगे। अब इसमें स्टफिंग को डालेंगे। इस तरह से क्लोज कर देंगे। इसका एक्स्ट्रा आटा निकाल देंगे। इस तरह से दोनों हाथ से दबाकर इसको पतला कर देंगे। एक कचौड़ियाँ स्टफिंग करके रेडी कर लिए। एक लोई लेंगे, इसको हल्का सा बेल लेते हैं। अब इसके ऊपर स्टफिंग को रखेंगे इस तरह से। अब इसको क्लोज कर देते हैं।
बाकी कचौड़ियाँ इसी तरह से स्टफिंग कर लेंगे। देख सकते हैं कितने जल्दी स्टफिंग कर कर रेडी कर लिए। अब इसको हल्का सा बेल देते हैं। दो तरीका से स्टफिंग कर कर दिखा दिए। बाकी कचौड़ियाँ इसी तरह से स्टफिंग कर लिए। तलने के लिए तेल गर्म होने के लिए रख दिए हैं। तेल अच्छा गर्म हो गया है। गैस का फ्लेम मीडियम कर दिए हैं। अब इसमें एक एक करके कचौड़ियाँ डालेंगे। जितना तेल में आ सकता है उतना कचौड़ियाँ डालेंगे। एक बार चार कचौड़ियाँ तलेंगे। गैस को लो टू मीडियम फ्लेम पे ही रखेंगे। एक बार कचौड़ी को तलने में पाँच से छः मिनट लग जाता है। कचौड़ी तलने समय फ्लेम को लो टू मीडियम फ्लेम पे रखें। इससे कचौड़ी खास्ता बनेगा। तेज़ फ्लेम कर देंगे तो कचौड़ी खास्ता नहीं बनेगा तो जल्दी गोल्डन ब्राउन हो जाएगा। कचौड़ी खास्ता नहीं बन पाएगा। कचौड़ी को गोल्डन ब्राउन होने तक ही तलेंगे। पूरी तरह से गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब इसको निकाल देंगे। लगभग सात मिनट लग गया है। देख सकते हैं दिखने में कितना tasty लग रहा है, कितना परफेक्ट बना है। बाकी कचौड़ियाँ इसी तरह से तल लेंगे। सारे कचौड़ियाँ तल कर रेडी कर लिए। देख सकते हैं कितना दिखने में tasty लग रहा है, कितना परफेक्ट बना है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आएगा। अब इसको काट कर दिखाती हूँ। देख सकते हैं कितना क्रिस्पी बना है, कितना खास्ता बना है, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा। देखने में कितना tasty लग रहा है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। कचौड़ी को सॉस या चटनी के साथ खा सकते हैं। आप भी ट्राई कीजिए, बनाइए। मेरा रेसिपी को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मेरा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। एक बार फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।